अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। Welcome है आप सबका रीदास किचन में। आज मैं आप लोगों को bakery style vanilla cupcake recipe without oven बनाना सिखाऊंगी। यानी मैं आपको cupcakes बनाना सिखा रही हूँ, वो भी पतीले में। सबसे पहले उसके इंग्रेडिएंट्स डिस्कस कर लेते हैं। मैं आपको आज नए तरीके से सिखाऊंगी। सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स सारे बता दूंगी, फिर मैं आपको तरीका बताऊंगी। अगर आप अभी चाहें तो स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, ताकि आपको बनाने में cupcakes आसानी हो जाए। सबसे पहले हमें एग्स चाहिए 2 लार्ज साइज़ के, यानी हमें 2 अदद अंडे चाहिए। शुगर जो रेगुलर होती है 65 ग्राम्स हमने शुगर ली है, जो कप्स में होगी 1/4 कप। ऑयल हमने लिया 65 ग्राम्स और जो कप में होगा 1/4 cup. Lemon juice, fresh lemon juice जो होता है ना, उसको मैंने लिया है 5 ml, 1 teaspoon के बराबर होता है। आपने लेमन एसेंस यूज़ नहीं करना। वनीला एसेंस हमने 5 ml लिया है, जो कि 1 टीस्पून के बराबर होता है। फ्लोर यानी कि मैदा 75 ग्राम्स लिया है और कप्स में ये होगा 3/8 कप। बेकिंग पाउडर हमें 5 ग्राम चाहिए, जो इक्वल होता है 1 टीस्पून के। वाटर हमें 7 ml चाहिए, ठीक है। ये सब चीज़ें मैंने ग्राम्स में भी आपको बता दी हैं और कप्स में भी आपको बता दी हैं। तो चलिए जी, अब रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और बाउल बिल्कुल खुश्क होना चाहिए। इसके अंदर अंडे और चीनी ऐड करेंगे और साथ में इसके अंदर ऑयल ऐड कर रही हूँ। अंडे, चीनी और ऑयल को हम इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करेंगे तकरीबन 6 से 7 मिनट के लिए कि ये साइज़ में डबल हो जाए। तो देखिए, मैंने आपके सामने इन तीनों चीज़ों को बीट किया है, ये साइज़ में डबल हो गए हैं और इनका कलर भी चेंज हो गया है। अब इसके अंदर वनीला एसेंस ऐड होगा और लेमन फ्लेवर का जो जूस था वो हमने डाल दिया है। अब वनीला एसेंस डालने की वजह यह है कि cake से अंडों की स्मेल ख़त्म होगी और लेमन जूस डालने की वजह यह है कि cake जो है लाइट और फ्लफ़ी सा होगा, बहुत ही सॉफ्ट बनेगा, तो ये आपने लाजमी डालना है। तो बस अच्छे तरीके से बीट किया मैंने, ये हमारा ज़बरदस्त सा मिक्सचर तैयार हो गया है। तो दूसरी तरफ देखिए, हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स हम तैयार कर लेंगे, यानी मैदा और बेकिंग पाउडर को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पे छान के रखे थे इसलिए मैंने डायरेक्ट मिक्स कर दिया, आपने छान कर डालना है, ठीक है। तो अब इसको मैंने सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को डाल दिया है और जिस बीटर से अंडे बीट किए थे उसी से हम इसे एक ही डायरेक्शन में बीट करेंगे तकरीबन 6 से 7 सेकंड के लिए, ताकि जो है ना ये अच्छे से मिक्स हो जाए। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर पानी डालेंगे और फिर इसे एक ही डायरेक्शन में 3-4 सेकंड बीट करेंगे। तो देखिए जी, बैटर हमारा ज़बरदस्त सा तैयार हो गया है। अब बस स्पैचुला से इसको इकट्ठा करेंगे और ये देखिए फाइनल लुक आप लोग देख सकते हैं। सिर्फ चंद मिनटों में हमने तैयार किया है। आपने बैटर को ओवर मिक्स नहीं करना। अब दूसरी तरफ हम पैन को ग्रीस कर लेंगे। थोड़ा सा ऑयल लेना है क्योंकि ये नॉन स्टिक होता है, इसको इतनी ज़रूरत नहीं होती। एक ही ब्रश पे मैंने ऑयल लगाया एक बार में और सारे कपकेक वाली लाइंस में डाल दिया। अब इसके ऊपर हम कपकेक लाइनर्स लगाएंगे। अगर आपके पास कपकेक लाइनर्स नहीं है तो आप डायरेक्ट भी बैटर डाल के बेक कर सकते हैं। कपकेक लाइनर्स डालने के बाद इसके अंदर बैटर फिल करेंगे, इसको ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है।
आधा आधा आपने जो है ना बैटर डालना है इस लाइनर में। अगर आप ज़्यादा बैटर डालेंगे तो ये जो है ना राइज़ होने के बाद जो है ख़राब हो जाएगा, तो इसलिए अगर आप सही लुक लाना चाहते हैं तो हाफ़ हाफ़ फिल करें। जी तो देखें बैटर हमने इसके अंदर फिल कर लिया है। अब इसकी बेकिंग की टाइमिंग और तरीका बता देती हूँ मैं आपको। तरीका ये है कि आपने एक बड़े साइज़ का पतीला लेना है, उसके अंदर हल्की सी लेयर नमक की बिछानी है, स्टील की कोई भी स्टैंड या कटोरी है वो रखना है और फिर उसको 15 मिनट के लिए गर्म कर लेना है। जब वो गर्म हो जाए फिर उसके अंदर ये मोल्ड रख के 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर बेक कर लेना है। देखें जी माशाल्लाह से पूरे 15 मिनट बाद कपकेक्स रेडी होकर आ चुके हैं। कितने ज़बरदस्त बने हैं, इक्वल बेक हुए हैं। जैसा कि मैंने कहा था हाफ हाफ बैटर फिल कीजिएगा फिर ही cake अच्छे बनेंगे कपकेक्स। तो आपके सामने है। अब इसके ऊपर हम जो है ना शुगर सिरप लगाएंगे, क्योंकि ये जो कपकेक्स हैं इनमें शुगर इतनी नहीं होती। एक ये वजह है लगाने की और दूसरी वजह है इसमें शाइनिंग आएगी। तो शुगर सिरप बनाने का तरीका ये है कि आधा कप आपने चीनी लेनी है, उसमें 1/4 कप आपने पानी डालना है और उसको पका लेना है। ठंडी करके कपकेक्स पे लगानी है और फिर जब कपकेक्स ठंडे हो जाएँ फिर आपने उसे डिश आउट कर लेना है। देखें जी सिर्फ 4-5 मिनट में ही आपको तरीका सारा बता दिया मैंने। बहुत ही सिंपल सा तरीका है और बहुत कमाल के कपकेक्स बनते हैं। ये मैं अपने मुंह से तारीफ़ नहीं कर रही, सच में बहुत मज़े के बनते हैं। आप लोग ये ट्राई करेंगे तो फिर आप लोग भी मुझे यही कमेंट करके बोलेंगे। तो देखें आपको मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, माशाल्लाह से कितने ज़्यादा लाइट वेट लग रहे हैं, पता चल रहा है, देखने से अंदाज़ा हो रहा है। बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं, परफेक्ट होते हैं और मतलब कि जैसा आपको बेकरी से मिलते हैं ना कपकेक्स, वैसे आप घर में बना सकते हैं। अब ये जी बैटर कुछ बच गया था तो मैंने उसका जो है cake बना लिया। मैं कपकेक्स भी बना सकती थी लेकिन मैंने था कि मैं cake भी आपको बना के दिखा दूं कि इससे cake भी बन जाता है। अगर आप पूरे बैटर का कपकेक बनाना चाहते हैं तो उससे 10 से 11 कपकेक्स बनेंगे। तो ये cake भी सेम उसी तरीके से मैंने जो है ना मोल्ड में डाला और फिर उसको बेक कर लिया और इसको बेक करने में 25 मिनट लगे थे। तो देखें जी माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त तरीके से जो है ना cake भी हमारा तैयार है। बहुत ही लाइट वेट बनता है, बहुत ही सिंपल और इजी सी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये मैं आपको कहना चाहूँगी कि जब भी आप मेरी कोई रेसिपी ट्राई करें मुझे कमेंट लाज़मी किया करें, मुझे बहुत खुशी होगी। और हाँ, अगर आप लोग और मज़ीद अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं ऐसी आसान आसान रेसिपीज़ आप लोगों को सिखाती रहूँ। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह।